हाय फ्रेंड्स, Mona ki rasoi में आप सभी का स्वागत है। चलिए कच्चे चावल का dosa बना के आप लोगों को मैं दिखाने वाली हूँ, वो भी लोहे के तवे पे, एकदम क्रंची क्रंची बनेगा, फर्स्ट क्लास बनेगा। ना ईनो पाउडर, ना दही, ना सोडा, कुछ भी नहीं डालेंगे। और इसके साथ टेस्टी चटनी भी मैं बना के आप लोगों को दिखाने वाली हूँ, जो कि बहुत टेस्टी बनता है और बहुत ही आसानी से बन जाता है। ऐसे देखिए कितना गाढ़ा, कितना टेस्टी बना हुआ है। इस रेसिपी की सारी चीज़ें देखने के लिए मेरे टाइटल पे क्लिक करें। ये 250 ग्राम चावल है जो कि रात में ही मैं फुला दी थी, धुल ली हूँ अच्छे से। अब इसको मैं मिक्सर जार में डाल दूँगी। इसमें दो अदरक का टुकड़ा डालूँगी, दो हरी मिर्च तोड़ के, चार से पाँच कली लहसुन का, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है सब डालने पे। आधा चम्मच डालेंगे गोल मरीच, आधा चम्मच जीरा और थोड़ा सा पानी डाल के हम इसको अच्छे से पीस लेंगे, बारीक एक स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। अगर मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी वाला बटन को प्रेस करें, कमेंट में लिखें कि मेरी रेसिपी कैसी बनी है। देखिए एक फाइन पेस्ट बन के ये तैयार हो गया है। फिर इसको हम बर्तन में डाल लूँगी। एकदम घोल बन के तैयार है। इसमें मैं कुछ हरी सब्जी ऐड कर रही हूँ जो कि बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। सर्दियों का मौसम है, जितना सारा सब्जी हो डालिए। तो ये कच्चा Hara wala प्याज है, इसको मैं बारीक कट कर ली हूँ। एक गाजर को मैं घिस ली हूँ। ये धनिया बारीक कटी हुई, स्वाद के अनुसार नमक, यानी कि एक चम्मच से थोड़ा कम नमक है। इसको अच्छे से हम मिला लेंगे। एक चीज़ हमेशा याद रखें, चावल का dosa बनाते समय जब भी बनाए तब भी अंदर से हिला के बनाए, नहीं तो हमेशा चावल बैठ जाता है। अब इसको, इसको ये बैटर अच्छा बन गया है, इसको हम साइड में ढक के रख दूंगी। चलिए अब फिर हम साइड करके हम चटनी बना लेते हैं। तो ये मूंगफली है, Chana Dal है, लहसुन है, अदरक है, मिर्चा है और थोड़ा सा प्याज है। और इसमें मैं narial borada थोड़ा सा डालूंगी या दही। बहुत टेस्टी चटनी बनता है इस तरह से बनाने पर। ये हरी धनिया है।
कढ़ाई मेरा गरम हो गया, इसमें मैं ऑयल डाल रही हूँ एक बड़ा चम्मच। ऑयल गरम हो जाने पे मैं इसमें दाल चना का, पहले तो मैं जीरा डाल रही हूँ अच्छा फ्लेवर आने के लिए। ये सब दाल, मूंगफली, प्याज सबको हम भून लेंगे अच्छे से, बहुत टेस्टी बनता है। फिर इसमें मैं लहसुन की कली और हरा मिर्चा अदरक डाल दूँगी। सब हल्का हल्का भुन जाएगा ना तो कच्चापन नहीं रहेगा, तो चटनी एक अलग ही फ्लेवर आता है, बहुत टेस्टी वाला फ्लेवर आता है। इसको अच्छे से चला के भून के हम ठंडा कर लेंगे। कभी भी मिक्सर ग्राइंडर में गर्म चीज़ नहीं पीसना चाहिए। ये dhaniya Pata जो कि पहले से मैं वॉश करके अच्छे से रखी हूँ, हरी धनिया है। ये थोड़ा सा आमचूर पाउडर है, आधा चम्मच। ये narial borada है, एक चम्मच, और दो चम्मच दही डालूँगी। इससे बहुत टेस्टी बनने वाला है चटनी। ये काश्मीरी लाल मिर्च, ये जो ठंडा हो गया है इसको हम सब डाल देंगे इसमें। दाल, मूंगफली, नमक स्वाद के अनुसार। इसमें थोड़ा सा पानी डाल के मैं इसको अच्छे से पीस लूँगी। देखिए कितना बढ़िया चटनी बन के तैयार है एकदम। अब इसको हम तड़का लगा लेंगे, उससे क्या होगा कि सौंधा सौंधा फ्लेवर आएगा। इसको आप एक हफ्ता तक फ्रिज में स्टोर करके रख भी सकते हैं, ख़राब नहीं होता है। ये कलछिल है, ये गर्म हो गया। इसमें थोड़ा सा मैं राई डाल रही हूँ, सरसों तेल एक चम्मच, दो लाल मिर्च, थोड़ा सा करी पत्ता तोड़ के, और लास्ट में मैं थोड़ा सा हींग डालूँगी, क्योंकि हींग तुरंत जलने लगता है। हल्का सा हींग डाल के फिर इसको मैं छौंक लगा दूँगी चटनी को। ये देखिए टेस्टी वाली चटनी बन के तैयार है। ये आया बैटर, इसमें हम आधा चम्मच हल्दी डाली हूँ। आप लोग ना चाहे तो ना भी डाल सकते हैं। मुझे कलरफुल बनाना था इसलिए मैं हल्दी डाल रही हूँ। फिर इसको अच्छे से हम मिला लेंगे। थोड़ा सा पानी डाल के। इसको जब भी बनाएं तो एकदम हिला हिला के बनाएं, क्योंकि चावल का आटा नीचे बैठ जाता है। ये मेरा प्लेन तवा, लोहे का तवा है, सिंपल तवा पे मैं बना के दिखा रही हूँ और बहुत आराम से बन जाता है। पहली बार मैं थोड़ा सा हल्का सा ऑयल ज़्यादा डाल के फिर निकाल लूँगी मैं। पहला dosa ही बन के परफेक्ट तैयार होगा। ऐसे ही इसको हम फैला फैला डाल देंगे। बहुत ही टेस्टी बनता है, बहुत ही जल्दी बन जाता है झटपट में। एक अलग ही नाश्ता स्वादिष्ट होता है। ऐसे ही हम फैला लेंगे, गोल कर लेंगे। बैटर इसका एकदम गाढ़ा नहीं होना चाहिए, पतला होना चाहिए, तभी जाके अच्छा आपका dosa बनके तैयार होगा। फिर इसको अलग से हल्का सा तेल डाल के हम पलट देंगे। ये देखिए, इसको और भी आप कलरफुल ब्राउन करना चाह रहे हैं तो इसको थोड़ा, थोड़ी देर और ज़्यादा सिकने दीजिए, सिक जाता है खूब बढ़िया से। ऐसे ही हम सभी डोसे को बना के निकाल लूँगी एक एक करके। फिर दूसरा इसी तरह से हम बना लेंगे। बहुत आराम से बन जाता है। फिर इसको ऐसे हिलाएंगे, जब भी बनाना होगा तब भी हिलाना होगा, तो नीचे चावल का आटा बैठ जाता है। इस चीज़ का ध्यान रहे हमेशा, तब जाके आपका dosa फर्स्ट क्लास बन के तैयार होगा। थोड़ा भी बनाने में परेशानी नहीं होती है, एकदम तुरंत पलट भी जाता है।
ऐसे ही हम गोल कर लेंगे। हल्का हल्का जो पानी टाइप का है चारों बगल मिला लेंगे कि सूख जाएगा। और फिर इसको अच्छे से सिक जाने पे हम दो मिनट तक सिकने देंगे अच्छे से और उसके बाद तब पलटेंगे। और इस बात का ध्यान रहे कि हाई टू मीडियम फ्लेम पे ही बनता है, लो फ्लेम पे नहीं बनता है चीला। चीला कहिए या dosa कहिए। देखिए ऐसे ही। देखिए कितना बढ़िया सब बन के तैयार हो गया है। एक एक करके हम प्लेट में लगाइए और खाइए, एंजॉय करिए। बहुत मस्त चीज़ है। सर्दियों का मौसम का राजा है ये नाश्ता। झटपट में बन भी जाता है और अलग टेस्ट का नाश्ता भी मिल जाता है। ये देखिए। चलिए खाइए, पीजिए, एंजॉय करिए। Thank you so much.